मयूरी जी।
श्री हरिवंश महाराज।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश। महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी, जब हम पूर्ण श्री जी पे आश्रित हैं तो हमें क्या कर्म कांड व्रत रखने की आवश्यकता है? करने चाहिए या नहीं?
जब पूर्ण हो जाओगी तो प्रश्न ही नहीं रह जाएगा। अभी पूर्ण नहीं हो इसलिए संशय है, इसलिए प्रश्न आया है। जब पूर्ण हो जा, पेट भर जाएगा तो हमें खीर पूड़ी पानी चाहिए कि नहीं पानी चाहिए? प्रश्न आएगा क्या? फिर आपको परोसा जाए। देखो, जब तक तृप्ति नहीं होती तो ऐसे था, खीर नहीं नहीं रहने दीजिए, मतलब परोसो अभी। और जब वो हो जाएगा तो ऐसे नहीं, ऐसे नहीं निकलेगा। अब कछुनाथ न चाही मोरे, ये शरणागति। फिर प्रश्न क्या रह जाएगा? शरणागति के बाद कोई प्रश्न नहीं बचता। अब तो मन वचन कर्म प्रभु को समर्पित, जैसे चाहे चलावें, जैसे चाहे चलावें। अगर प्रश्न है तो अभी समर्पण में कमी है, समर्पण है तो कोई प्रश्न नहीं है।
नहीं महाराज, जैसे विवाह के बाद होता है ना कि जैसे पति से वो पति से संबंधित व्रत होता है, पुत्र से संबंधित व्रत होता है।
पति में राधा वल्लभ जी हैं, पुत्र में राधा वल्लभ जी हैं। अच्छा है, आंतों को विश्राम मिलेगा, एक दिन मत खाओ, समझ रहे? अच्छा है, आंतों को विश्राम मिलेगा। और राधा वल्लभ लाल जी पति में, पुत्र में, जहां जो भाव, जब हम उनकी शरण में तो कोई प्रश्न नहीं आएगा। बात समझ लो, हमें जब कहीं संशय होता है तब हमारे पति भी में भी तो राधा वल्लभ जी हैं, मेरे पुत्र में भी राधा वल्लभ जी हैं, उनके सिवा किसी की सत्ता ही नहीं है, उनके लिए सब कुछ कर रहे हैं, क्या परेशान। मान लो हम करवा चौथ रह रहे हैं पति के लिए, तो हमारे पति राधा वल्लभ लाल हैं, हम उनके लिए उपवास करके नाम जप कर रहे हैं और लौकिक जो व्यवहार है उन्हीं के लिए कर रहे हैं। गोपीजन बिल्कुल एक साधारण गृहस्थ जैसा व्यवहार था, पर चिंतन केवल कृष्ण का था। इसीलिए वो महान त्रिभुवन के बड़े बड़े महात्माओं के द्वारा भी बंदनी हुई। बात को समझ जा। जब आगे प्रेम की दशा आती है वो अलग बात होती है। हम अपने जहाँ स्थिति है ना उसके अनुसार चलें। पति में प्रेम भगवत भाव से करें, पुत्र का दुलार भगवत भाव, वही है, सच्चाई बात है। वो ना हो तो तुम शरीर को रख ही नहीं सकते। घंटा दो घंटा चार घंटा भले रख लो, आपसे खा जाए दो चार रात्रि, वही पति है तुम्हारा प्रिय, रख लो तो पैसा दे के फुकवा दोगे उसके शरीर को, क्योंकि वो चला गया जिससे प्यार करते थे, वही है राधा वल्लभ लाल जी। सबके हृदय में वही है, उनके लिए सब कुछ करना भजन ही है। व्रत, उपवास, नियम, संयम, जो भी लोक मर्यादा का है आप करो। फिर एक ऐसी स्थिति आती है जिसे लोकातीत स्थिति कहते हैं, उसमें प्रश्न ही नहीं बचता। न लाज तीन लोकन की, न वेद को कहो करे, न शंख भूत प्रेत की, न देव जच्छते डरे, सुने न कान और की, दृश्य न और इच्छना। वो, वो प्रेम लक्षणा जो भक्ति आए, फिर उसमें प्रश्न नहीं रहते। अभी प्रश्न है तो अधिकार है इनका करने का, आप करो। जब ये ऊपर उठा देंगे तो प्रश्न ही खत्म हो जाएगा।